My dear friends welcome to Shine the World with RG इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश प्रोज का जो चैप्टर फ़र्स्ट है द लास्ट लेसन इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन तो इसका जो फ़र्स्ट पार्ट है वो आ चुका है। अगर जो आपने वो नहीं देखा तो पहले उस वीडियो को देख लीजिए, फिर ये वाली वीडियो देखिए। तो इस वीडियो में हम लोग जितना बचा हुआ पार्ट था हमारा, उसको हम लोग कवर करने वाले हैं, उसका हिंदी एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं। तो जो फ़र्स्ट वीडियो थी उसमें हम लोगों ने देखा था कि इसका स्टार्टिंग कैसे होती है, मतलब कि एक फ्रेंच होता है, एक लड़का होता है। वो क्या होता है, वो अपने स्कूल के लिए बहुत लेट हो रहा होता है और उसे बहुत डर लग रहा होता है कि कि उसके जो एक टीचर थे एम हेमल, उन्होंने इसे क्वेश्चन दिए थे पार्टिसिपल पर लर्न करने के लिए और वो पूछने वाले थे। इसलिए ये जो फ्रेंड्स था, इसे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था क्योंकि उसने ना ही वो क्वेश्चन लर्न किए थे और वो उस दिन स्कूल के लिए लेट भी हो रहा था। तो वो बहुत जल्दी जल्दी स्कूल जा रहा था। रास्ते में वो देखता है कि बुलेटिन बोर्ड के सामने बहुत ही ज़्यादा क्राउड लगा रहता है। वहाँ पे वो सोचता है कि क्या हो गया, क्योंकि वहाँ पे जो बुलेटिन बोर्ड होता है वहाँ पे हमेशा बुरी न्यूज़ आती हैं, जैसे कि कोई भी बैड न्यूज़ युद्ध में हार गए या फिर कोई भी सरकारी अधिकारी के नीतियाँ, घोषणा वगैरह होती है तो वो सारा कुछ वहाँ पे आता है। तो वो ऐसा सोच ही रहा था, सोचते सोचते वो अपने स्कूल चला जाता है। तो जब स्कूल पहुँचता है तब देखता है कि वहाँ पे बिल्कुल ही सब कुछ शांत शांत था, कोई भी शोर वगैरह नहीं हो रहा था। वहाँ पे जो उसके बाद वो देखता है अपनी विंडो से कि वहाँ पे जो उसके सारे फ्रेंड्स वगैरह हैं वो सब अपनी सीट पे बैठे हुए हैं, टीचर भी क्लास में हैं। तो वो धीरे धीरे क्लास में जाता है। तब जो उसके टीचर होते हैं वो उसे कहते हैं, जाओ बेटा फ्रेंच बैठ जाओ जाके। और उसके बाद वो देखता है कि जो उसके ओल्ड गाँव के ओल्ड लोग थे वो सब लोग बैक बेंचेस पे बैठे हुए थे, जो कि और जो उसके टीचर थे वो नए कपड़े पहने हुए थे, ग्रीन कलर का कोट पहने थे, सिल्क कैप पहने हुए थे, जो कि उसे देख के बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य होता है कि ये सब क्या हो रहा है आज, क्योंकि उस दिन सब कुछ बहुत ही अलग अलग हो रहा था। उसके बाद उसके जो टीचर होते हैं वो सबको बताते हैं कि ये आपका लास्ट फ्रेंच लेसन है, क्योंकि जो है बर्लिन ने आदेश आया है बर्लिन से कि जो फ्रां वो जो जर्मनी की स्कूल है एल्सेंस एंड लॉरेंस, यहाँ पे सिर्फ अब क्या पढ़ाई जाएगी, जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी, फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी। तब उसे समझ में आता है कि हाँ ये सब क्यों हो रहा था। तो इतना ही हम लोगों ने देखा था पहले वाले पार्ट में। अब इसके आगे का पार्ट हम लोग कवर करने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोगों को यहाँ से देखना है, यहाँ तक का पहले हम लोग कवर कर चुके हैं, अब हमको यहाँ से स्टार्ट करना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Poor man, it was in honor of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes, and now I understood why the man, the old man of the village was sitting there in the back of the room. तो क्या कहता है यहाँ पे पुअर मैन से ये अपने टीचर को संबोधित कर रहा है, वो फ्रेंच की बल्कि बेचारे कहकर कि हाँ ये अब मुझे समझ में आया कि ये जो टीचर हैं वो इतने अच्छे वस्त्र क्यों पहने हैं, क्योंकि ये इस आखिरी पार्ट को सम्मान देना चाहते हैं, सम्मान में पहने हुए हैं। एंड नाउ आई अंडरस्टूड, और कहता है अब मुझे समझ में आ रहा है कि why the old man of the village was sitting there in the back of the room, कि जो गांव के बूढ़े लोग, बुजुर्ग लोग हैं, ये हमारे क्लासरूम की बैक साइड पे क्यों बैठे हुए हैं।
It was because they were sorry to that they had not gone to school more. तो क्या बता रहा है कि वो जो इसलिए यहाँ पे बैठे थे कि उन्हें खेद था, उन्हें दुख था कि वे स्कूल में और अधिक क्यों नहीं आए थे। वो बल्कि अपना स्कूल बंक करा करते थे, स्कूल नहीं आते थे जो ओल्ड मैन थे, तो इसी के लिए वो गिल्टी फील करते हुए वहाँ पे उस दिन आए हुए थे। It was their way of thanking our master for his 40 years of faithful service and of showing their respect for the country that was there no more. तो आगे क्या बताता है, यह इन लोगों को का हमारे अध्यापक को उसके 40 वर्ष की निष्ठापूर्ण सेवा के लिए धन्यवाद देना और अपने देश के प्रति जो उनका मतलब कि प्रेम है जो कि अब नहीं रहा, उसको सम्मान प्रदर्शित करने का एक तरीका था और वो सभी लोग इसीलिए यहाँ पे आए हुए थे। While I was thinking of all this, I heard my name called. कहता है कि जब मैं इस सब के बारे में सोच रहा था तो मैंने अपना नाम पुकारे जाते हुए सुना। It was my turn to recite. तो क्या बताती है कि अब सुनाने की मेरी बारी थी। जो टीचर थे वो पार्टिसिपल के क्वेश्चन कर रहे थे, तो अब फ्रेंच का टर्न आ गया था। What would I not have given to be able to say that dreadful rule the participle although. तो क्या बताया जा रहा है कि मैं पार्टिसिपल में उस भयानक नियम को शुरू से अंत तक ऊँचे एवं स्पष्ट स्वर में कह रहा है कि very loud and clear and without one mistake, कह रहा है ऊँचे और स्पष्ट स्वर में और बिना कोई गलती के सुनाना चाहता था। वो कह रहा था सुनाना चाहता था। But I got mix up on the first word and stood there. लेकिन क्या कहता है, लेकिन मैं तो प्रथम शब्द को ही मतलब कि जो वो स्टार्टिंग करता है तो वो स्टार्टिंग में ही बहुत ज़्यादा उलझ जाता है, उसको गड़बड़ कर देता है और वो वहाँ पे अपने डेस्क पे एकदम शांति से खड़ा हो जाता है। Holding on to my desk, my heart beating and not daring to look up. तो क्या कहता है कि वो अपने डेस्क पे खड़े हो जाता है और उसका जो दिल था वो बहुत ज़ोर से धड़क रहा था और उसे ऊपर देखने का, बल्कि वो बोला है कि मुझ में ऊपर देखने का साहस नहीं था। I heard M Hamel say to me, वो कहता है कि मैंने एम हैमल को मुझसे कहते हुए सुना, I won't scold you, कि मैं तुम्हें डांटूँगा नहीं। लिटिल फ्रेंच, छोटे French, you must feel bad enough, कह रहे हैं कि तो अवश्य ही तुम्हें काफ़ी बुरा लग रहा होगा। See how it is very every day we have said to our self but I was plenty of time. तो क्या कहते हैं कि देखो बात ऐसी है, हम लोगों ने रोज़ स्वयं से कहा, मतलब कि रोज़ ही अपने से कहते थे हाँ अभी तो मेरे पास काफ़ी टाइम है, हम पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे, ऐसा वो कहते थे ना। I will learn it tomorrow, कि हाँ चलो हम कल इसे लर्न कर लेंगे। And now you we you see where we have come out. तो कहता है लेकिन अब देखो हम लोग कहाँ आके खड़े हो गए हैं। That the great trouble with Alsace she puts off learning till tomorrow. तो क्या बता रहे हैं कि अल्सेंस के साथ, यहाँ के लोगों के साथ ये परेशानी है, यहाँ के लोग अपनी पढ़ाई को आने वाले कल पर छोड़ देते थे। Now those fellows out there will have the right to say to you how is it you pretend to be Frenchman and yet you can neither speak nor write your own language. तो क्या बता रहे हैं कि तुम फ्रांसीसी होने का दावा करते हो, लेकिन फिर भी तुम अपनी भाषा को ना तो बोल सकते हो और ना ही लिख सकते हो। तो ये चीज़ कितना बुरा लगेगा कि मतलब कि मैं इंडियन हूँ और मैं हिंदी नहीं लिख पाऊँ, तो ये बहुत बुरी बात हो गई थी। But you are not the worst poor little French, लेकिन वो क्या कहता है, लेकिन तुम सबसे ख़राब नहीं हो छोटे French. We have all a great deal to reproach ourself with. तो क्या बताता था, हम सबके पास स्वयं को धिक्कारने के लिए बहुत सारे कारण हैं, बल्कि हम सबसे कोई ना कोई गलती हमेशा हुई है जिसकी वजह से हमें अपने पर भी ब्लेम करने के बहुत सारे कारण हैं। Your parents were not anxious enough to have you learn. वो क्या कहते हैं कि जो तुम्हारे माता पिता हैं वो भी पर्याप्त रूप से उत्सुक नहीं थे कि तुम कुछ सीखो। They preferred to put you to work on a farm और at the mill so as to have a little more money. क्या कहते हैं, उन्होंने तुम्हें खेतों तथा मीलों पर काम करने लगाया, मतलब कि वो ज़्यादा पसंद करते थे कि तुम काम करो जाके ताकि थोड़ा सा और पैसा तुम कमा सको। And I I have been to blame also, और कहते हैं कि मैं खुद को भी ब्लेम करता हूँ क्योंकि have I not often sent you a to water my flowers instead of learning your lesson. तो क्या कहते हैं कि मैं तुम्हें, मैं भी दोषी हूँ क्योंकि मैंने तुम्हें पाठ पढ़ाने की बजाय मेरे फूलों को, मतलब कि जो फूलों के पौधे हैं उन्हें पानी देने भेजा है। And when I wanted to go fishing did I not just give you a holiday. और जब मैं मछली पकड़ने के लिए जाना चाहता था तो क्या मैंने तुम्हें छुट्टी ही नहीं दी। तो ये सब वो सोच रहे थे कि जैसे कि जब उनका पढ़ाने का मन नहीं करता था, फिशिंग करने का मन करता था, तो वो बच्चों को छुट्टी दे दिया करते थे। तो इसी सबको सोच के वो गिल्टी फील कर रहे होते हैं। Then from one thing to another M Hamel went on to talk of the French language, saying that it was the most beautiful, most beautiful क्या है लैंग्वेज इन द वर्ल्ड. उसके बाद क्या होता है कि वो जो होते हैं फिर एक चीज़ से दूसरी चीज़ पर चर्चा करते हुए जो एम हैमल थे वो फ्रेंच भाषा के बारे में बात करने लगे। उन्होंने बताया कि ये दुनिया की सबसे सुंदर भाषा है क्योंकि सभी कंट्री के लिए, जो कंट्रीमैन्स के लिए, जो उनकी कंट्री की लैंग्वेज होती है वो सबसे अच्छी होती है। तो इसीलिए इन लोगों की फ्रेंच भाषा इन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी थी।
आगे बढ़ते हैं। The clearest the most logical that we must guard it among us and never forget it. तो क्या बताया जा रहा है? सबसे ज़्यादा क्लियर, सबसे ज़्यादा स्पष्ट, सबसे ज़्यादा तर्कसंगत भाषा, इसे हमें सुरक्षित रखना चाहिए तथा इसे कभी भी नहीं भूलना चाहिए। Because when a people are enslaved as long as they hold fast to their language it is as they had the key to their prison. तो क्या बता रहे हैं कि हमें इसे कभी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि जब लोग गुलाम बना, बन जाते हैं तो जब तक वे अपनी भाषा को पूर्ण रूप से जुड़े रहते हैं तब तक उनके लिए उनकी भाषा कारागार से बाहर निकलने की एक चाबी होती है। Then he opened a grammar and read us our lesson. उसके बाद क्या होता है, फिर उन्होंने ग्रामर की, व्याकरण की एक बुक खोली और हमारा पाठ पढ़कर हमें सुनाने लगे, मतलब कि वो चैप्टर रीड करने लगे और सुनाने लगे। I was amazed to see how well I understood it. वो क्या कहता है कि मुझे आश्चर्य हुआ कि मैं कितनी अच्छी तरह समझ लिए थे उस चैप्टर को। जो उन्होंने ग्रामर पर का चैप्टर पढ़ना स्टार्ट किया था तो वो फ्रेंच को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ रहा था, जबकि जो दूसरे दिनों में होता था उसे कुछ भी नहीं समझ में आता था क्योंकि वो ध्यान ही नहीं देता था। All he said seemed so easy, so easy. I think I think to that I had never listened so carefully. वो क्या कहता है कि मुझे उस दिन वो सारा कुछ इतना सरल लगा, इतना ज़्यादा इजी लगा कि मैं या कि मतलब कि वो उसे बहुत ज़्यादा सब कुछ समझ में आ रहा था। मैं ये भी सोचता हूँ कि मैंने पहले कभी इतने ध्यान से कुछ सुना ही नहीं, बल्कि इतने केयरफुली उसने कभी पहले कुछ सुना ही नहीं था। And that he had never explained everything with so much patience. और कहता है और वो जो टीचर थे उन्होंने भी इससे पहले कभी इतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया था, इतने पेशेंस के साथ एक्सप्लेन नहीं किया था। It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away and to put it all into our head at one stroke. तो क्या कहता है, ऐसा लग रहा था, वो कह रहा था कि मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे कि वो जो टीचर हैं उनका, वो जो टीचर हैं वो सब जो कुछ भी जानते हैं वो हमें पूरा का पूरा ज्ञान दे देना चाहते हैं और सबको सारा कुछ हमारे दिमाग में एक बार में ही भर देना चाहते हैं। तो फ्रेंच कह रहा था ऐसा लग रहा था वो इतनी अच्छे तरीके से पढ़ा रहे थे। After the grammar we had a lesson in writing. क्या कहता है कि व्याकरण के बाद हमारा जो है राइटिंग, जो लिखने का पार्ट हुआ। That day M Hamel had new copies for us. उस दिन एम हैमल हमारे लिए नई कॉपियाँ लाए थे, नई कॉपीज लाए थे।
उसके बाद क्या होता है? Written in a beautiful round hand France Alsace France Alsace. तो क्या बताया जा रहा है कि फ्रांस एल्सेस फ्रांस एल्सेस उसमें कॉपीज़ में लिखा हुआ था। They look like little flags floating everywhere in the school rooms hung from the rod at the top of our desk. तो क्या लग रहा था कि वे छोटे छोटे झंडों की भांति दिखाई दे रहे थे जो स्कूल के कमरों में सभी जगह लहरा रहे हों। और जो हमारी डेस्क है, डेस्कों के ऊपर लगी छड़ों में लटके हुए थे, उसे ऐसा लग रहा था। You ought to have seen how everyone set to work and how quiet it was. तो क्या कहते हैं कि आपको देखना चाहिए था कि किस प्रकार प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने काम में लगा हुआ था और वहाँ पर कितनी ज़्यादा शांति छाई हुई थी। The only sound was the scratching of the pens over the paper. कह रहा वहाँ पे सिर्फ पेन का जो पेपर पे लिखने का आवाज़ होता है सिर्फ वही आ रहा था। Once some beetles flew in but nobody paid any attention to them, not even the littlest ones who worked right on tracking their fish hook. तो क्या बताया जा रहा है कि वहाँ पर जो भौरे थे वो उड़कर अंदर आ जा रहे थे, लेकिन किसी का भी ध्यान उन पर नहीं जा रहा था। जब छोटे से छोटे बच्चा भी अपना ही काम कर रहा था, वो भी उस पर ध्यान नहीं दे रहा था, जो मछली पकड़ने के कांटों के चित्र बनाने में लगे हुए थे। आगे बढ़ते हैं। As if that was French too, और वो फ्रेंच भाषा भी लिख रहे थे। On the roof the pigeons cooked very low and I thought to myself, will they make them sing in German, even the pigeons pigeons. तो क्या कहता है वो कि छत पर कबूतर धीमे स्वर में गुटुरगू कर रहे थे और वो मन ही मन सोच रहा था, कह रहा है फ्रेंच में मन ही मन सोच रहा था, क्या वे इन कबूतरों को भी जर्मन भाषा में गाने को बाध्य करेंगे कि बल्कि ये कहेंगे कि तुम भी जर्मन में गाओ, फ्रेंच मत करो। वो ऐसा अंदर ही अंदर वो जो फ्रेंच था वो सोच रहा था। Whenever I looked up from my writing, I saw M. Hamel sitting mo- motionless in his chair and gazing first at one thing. तो क्या होता है कि कह रहा है whenever I looked up, कहता है जब भी मैंने लिखते हुए ऊपर की ओर देखा, मैंने देखा कि जो एम हैमल है वो बिना हिले डुले कुर्सी पर बैठे हैं, बल्कि बैठे हुए हैं और किसी एक वस्तु को टकटकी लगाकर देख रहे हैं। Then at another as if he wanted to fix in his mind just how everything looked in the little classroom. ऐसा लग रहा है कि वो सारी चीज़ें जो भी आसपास क्लासरूम में चीज़ें हैं उनको अपने माइंड में बिठा लेना चाहते हैं, उसकी यादों को अपने दिमाग में भर लेना चाहते हैं। Fancy for forty years he had been there in the same place with his garden outside the window and his class in front of him. तो क्या बता रहा है कि वो कि वो चालीस सालों से उसी स्थान पर थे। खिड़की के बाहर उनका बगीचा था तथा उसके सा, सामने उनकी क्लास थी जो सदैव ऐसा ही रहा था। जस्ट लाइक that जो कि हमेशा से ऐसा ही था। Only the desk and benches had been worn smooth तो क्या कह रहा है कि सिर्फ जो डेस्क और बेंचेस थी वो घिस घिस कर चिकनी हो गई थी। The walnut tree in the garden were taller और जो वॉलनट के ट्री थे वॉलनट ट्री मीन्स होता है अखरोट। तो जो अखरोट के वृक्ष थे वो बड़े हो गए थे पहले की अपेक्षा। And the hop vine that he had plant himself twined about the window to the roof. तो क्या बता रहा है कि जो उन्होंने होप वाइन एक प्रकार की बेल टाइप में पेड़ होता है तो उसको लगाया था, जो कि खुद ही उन्होंने लगाया था, वो खिड़की से लिपट कर छत तक पहुंच गई थी, इतनी ज़्यादा बड़ी हो गई थी। How it must have broken his heart to learn it it all poor man. तो क्या कह रहे हैं कि ये सारा कुछ आ, कितना उनका दिल तोड़ देता होगा जब वो सोचते होंगे कि उसे ये सब छोड़कर जाना है। To hear his sister moving about in the room above packing their trunks for they have leave the country next day. तो क्या होता है कि जो साथ ही ऊपर से ऊपर के कमरे में उनकी बहन की इधर उधर चलने और सामान को पैक करने की आवाज़ सुनना, क्योंकि उन्हें अगले दिन देश छोड़कर जाना था। तो वो सारा कुछ जो उनके टीचर थे एम हेमल को बहुत ही अंदर से अंदर तोड़ रहा था। आगे बढ़ते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। But he had the courage to hear every lesson to the very last. After the writing he had a lesson in history. तो क्या होता है, किंतु उनमें प्रत्येक पाठ को अंत तक सुनने का साहस था। जो राइटिंग के बाद हमारा हिस्ट्री का चैप्टर हुआ, हिस्ट्री का पार्ट हुआ। And then the babies chanted their ba ba bee bee boo ऊ। बल्कि उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद जो बच्चे थे वो अपने स्वर के साथ बा बे बू जैसे छोटा ई ऊ इस टाइप का होता है वो अपना पढ़ रहे थे, जो भी लैंग्वेज था। Down there at the back of the room old Hauser had put on his spectacles and holding his primer in both hands spelled the letters with them. और क्या होता है, कमरे के पिछले हिस्से में जो बूढ़े लोग थे, जो बूढ़े हाउसर लोग थे, वो अपने चश्मे को लगा लिया था और जो उनकी प्राइमर थी, वो जो बुक थी उसमें दोनों हाथों से पकड़े हुए और बच्चों के साथ अक्षरों को बोल रहे थे। You could see that he too was crying, his voice troubled with emotion, and it was so funny to hear him that he all wanted to laugh and cry. और क्या बोले हैं कि जो मतलब कि वो इतने ज़्यादा इमोशनल थे कि उनकी जो आवाज़ थी वो काँप रही थी और उनकी जो आवाज़ थी वो सुनने में बहुत ही ज़्यादा फ़नी लग रही थी, बहुत ही ज़्यादा हंसने वाली लग रही थी। और जो है वो सारे कुछ हंसना भी चाहते थे और रोना भी चाहते थे, मतलब कि ऐसी सिचुएशन हो गई थी। How well I remember it that last lesson. तो कह रहा आ, मुझे कितने अच्छे प्रकार से याद है कि ये हमारा लास्ट लेसन है।
At all at once the church clock struck twelve. उसके बाद क्या होता है, अचानक से जो चर्च की घड़ी थी, वो चर्च क्लॉक थी, वो जो चर्च की घड़ी थी वो बारह बजा, मतलब कि उसमें बारह बज गए। Then the angels at the same moment the trumpet of the all Prussian returning from drill sounded under our windows. उसके बाद क्या होता है कि उसी क्षण हमारी खिड़कियों के नीचे से जो पर्शियन के सोल्जर थे वो लौट, वो अपना ड्रिल करके, अभ्यास करके लौटते हुए मतलब कि आ रहे थे, तो उनकी आवाज़ें हमें सुनाई दे रही थी। एम हेमल स्टूड अप, जो एम हेमल थे वो खड़े हो गए, very pale in his chair, बहुत ही ज़्यादा मतलब कि पीले, मतलब कि उनका पेल मीन्स होता है एकदम मुरझाया हुआ चेहरा, पीला हुआ चेहरा, तो ऐसे बहुत ही ज़्यादा मुरझाए हुए अपनी चेयर से खड़े हो गए। I never saw him look so tall, तो उन्होंने क्या कहा, मैंने कभी भी उन्हें इतना ऊंचा पहले कभी नहीं देखा था, जो लड़का होता है वो बोला है। My friend said he I I but something choked him, he could not go on. तो क्या होता है, मेरे मित्रों वो बोले और मैं मैं कुछ किया, परंतु किसी कारण उनका गला बल्कि फंस गया और वो फिर आगे कुछ नहीं बोल पाए। Then he turn to the black board, उसके बाद उन्होंने वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े। Took a piece of chalk and beating on with all his might he wrote all large as he could. उसके बाद क्या होता है, वो जो है अपना उसकी तरफ मुड़े, ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े और एक चौक का टुकड़ा लिया और अपनी पूरी शक्ति का प्रयोग करते हुए वो जितना बड़ा लिख सकते थे उन्होंने लिखा। क्या लिखा? वाई ला फ्रांस, मतलब कि फ्रांस जिंदाबाद। आगे देखते हैं। Then he stop and leaned his head against the wall and without a word he made a gesture to us with his hand, school is dismissed, you may go. उसके बाद क्या होता है, फिर वे रुक जाते हैं और अपना सिर दीवार से सटा लेते हैं, मतलब कि एकदम से जैसे उदास नहीं हो जाते तो ऐसा सर दीवार में लगा लेते हैं। और तो उन्होंने सर लगा लिया दीवार में। उसके बाद बिना कुछ बोले उन्होंने अपने हाथ से इशारा करते हुए कहा कि जो स्कूल है वो डिसमिस हो गया है, मतलब कि ख़त्म हो गया है और आप सभी जा सकते हैं। तो ये जो हमारा चैप्टर था वो यहीं तक था। तो ये बहुत ही अच्छा चैप्टर था, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और इस चैप्टर के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है इसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।